गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ की बुक बी हाइव में से हमारी थर्ड पोएम जिसका नाम है Rain On The Roof यानी कि छत पर बारिश, जिसे कंपोज किया है हमारे पोइट कॉट्स किने ने। ठीक है, चलिए जानते हैं कि वो क्या प्रेस करना चाह रहे हैं यहाँ पर। यस बच्चों, तो बारिश, रेन, रेन किसे अच्छी नहीं लगती? सबको अच्छी लगती है, है ना। रेन, बारिश का नाम सुनते ही सबके फेस पे स्माइल आ जाती है। और जब समर वेकेशन हो और फिर बारिश हो रही हो तो आप छत पर जाकर देखिए, रूफ पर जाकर देखिए अपनी, सब बच्चे क्या बड़े क्या, सब रेन बाथिंग करते हुए आपको नज़र आते हैं, रेन डांस करते हुए नज़र आते हैं। सब खुश होते हैं जब बारिश आती है तो, क्योंकि बारिश लाती है अपने साथ बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी यादें, बहुत सारे कुछ ऐसे खट्टे मीठे अनुभव से, है ना। तो उस समय कोई तो किसी का मन करता है कि हम विंडो के पास बैठकर उसकी मेलोडियस साउंड है उसको सुने, और कोई जो है ऊपर भागता है रेन बाथ के लिए। लेकिन यहाँ हमारे पोइट क्या कह रहे हैं इसे देखते हैं। कहते हैं, when the humid shadow hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. वो कहते हैं व्हेन द ह्यूमिड, ह्यूमिड मतलब नम, जब नम बादल, शेडोज मतलब मेघ है यहाँ पर, जब नम बादल यानी कि dark black clouds full of humidity, ठीक है, होवर करते हैं, होवर यानी कि मंडराते हैं, घूमते हैं, over all the starry spheres, सारे तारा गणों के जो ग्रुप ऑफ स्टार्स हैं स्काई, जो आसमान में तारों का, तारों का एक समूह है, उसके ऊपर वो मंडराते हैं। एंड द मेलनकली डार्कनेस, और एक उदास सा अंधेरा, जैन मतलब जब बादल छा जाते हैं तो आसमान में एक अंधेरा छा जाता है, और अंधेरा हमेशा ही उदासी का प्रतीक होता है, ग्लूम का जो सिंबल है, डार्क सैडनेस का सिंबल है, है ना। तो उदास सा अंधेरा छा जाता है, gently weeps in rainy tears, जो कि बारिश के रूप में आंसू बहाकर अपना दुख प्रकट करता है। यानी कि रेन जो ड्रॉप्स को यहाँ पे टीयर्स के साथ कंपेयर किया गया है कि जो उदास अंधेरा है वो बारिश के रूप में आंसू बहाकर अपनी उदासी शो करता है। ठीक है, समझ में आ गई बात आप लोगों को कि जब पानी से भरे हुए बादल यानी कि फुल ऑफ ह्यूमिडिटी जो क्लाउड्स हैं जो आसमान में तारों के ऊपर छाए हुए हैं, तो जब इनके छाने से आसमान में उदास सा अंधेरा हो जाता है जो कि बारिश की बूंदों के रूप में बरसता है। अब आगे क्या कहते हैं ये, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. Bliss मतलब होता है हैप्पीनेस, प्रेस होता है दबाना, पिलो तकिया, कॉटेज चैम्बर बेड यानी कि उनका जो कॉटेज यानी घर, चैम्बर रूम, बेड बिस्तर, लिसनिंग सुनना, लाई पड़े होना, पैटर मतलब बारिश की जो टप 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 की जो आवाज है वो, ओवरहेड मतलब ऊपर। ठीक है, तो वो कहते हैं कि कि कितना ज़्यादा कितनी ज़्यादा सुख है, कितनी ज़्यादा हैप्पीनेस है कि पिल्लों के ऊपर सिर रखकर अपने बेडरूम में पड़े होना और उस पैटर्न यानी कि उस साउंड को, उस बारिश की पट पट की आवाज़ को सुनना जो कि ओवरहेड, जो कि जहाँ वो लेटे हुए हैं वहाँ उसके ऊपर छत के ऊपर जो बारिश की आवाज़, बारिश की बूंदों की गिरने की जो आवाज़ पड़ रही है उसे सुनना। पोइट यहाँ कह रहे हैं कि बहुत सुख मिलता है कि जब बाहर बारिश हो रही हो और छत के ऊपर बारिश की उस पट पट की आवाज़ को सुनना अपने कमरे में आराम से तकिए पर सिर रखकर लेटे हुए, उस आवाज़ को सुनने में बहुत सुख मिलता है। ठीक है, clear? Every tinkle on the shingles has an echo in the heart and a thousand dreamy fancies into busy being start. वो कहते हैं एवरी टिंकल, टिंकल मतलब होता है टन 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 की आवाज़। जब और शिंगल्स होता है कि रेक्टेंगल शेप में जो छत पर जो टाइल्स होती हैं वो वो कहते हैं जब बारिश की बूंदें छत पर पड़ती हैं तो शिंगल्स यानी कि छत की जो रेक्टेंगल आयताकार जो टाइल्स पर पड़ती हैं तो वो टन टन की जो आवाज़ होती है वो मेरे हाथ में एक इको, एक गूंज पैदा करती है। And a thousand dreamy fancies, और हज़ारों स्वप्निल कल्पनाएं इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट, एक व्यस्त व्यक्ति के दिमाग में स्टार्ट हो जाती हैं। यानी कि व्यक्ति कितना भी बिजी हो, यानी कि वो खुद को भी बिजी कह रहा है यहाँ पे पोइट। वैसे आम जनरली सब बिजी ही होते हैं, लेकिन बारिश में सबके मस्तिष्क में, सबके माइंड में हज़ारों कल्पनाएं जो हैं वो स्टार्ट हो जाती हैं। समझ में आ गई कि जब छत पर टन टन की आवाज़ होती है बारिश की बूंदें पड़ने से, तो उसके दिल में एक गूंज पैदा होती है और उस गूंज से उसके मन में हज़ारों स्वप्निल कल्पनाएं, फैंसीज यानी कल्पनाएं स्टार्ट हो जाती हैं। ठीक है। And a thousand recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. और हज़ारों रिकलेक्शन, कलेक्शन होता है वैसे तो इकट्ठा करना, लेकिन यहाँ रिकलेक्शन है यादें, पुरानी यादें, और हज़ारों यादें वीव देयर एयर थ्रेड्स जो हैं वीव कर लेती हैं अपने धागे, अपने ताने बाने अपनी यादों में। As I listen to the patter, जब मैं सुनता हूँ उस पैटर को, उस ध्वनि को, उस साउंड को जो बारिश की है और जो मेरी छत पर पड़ रही है। तो यानी वो कवि कह रहे हैं, पोइट कह रहे हैं यहाँ पर कि जब छत पर बारिश होती है, बारिश की आवाज़ आती है, तो मैं हज़ारों मेरी जो स्मृतियाँ हैं, मेरी जो यादें हैं, वो अपनी यादों के धागे से एक ताना बाना बुन लेती हैं जब वो छत पर बारिश के गिरने की आवाज़ को सुनती हैं। ठीक है। Now in memory comes my mother as she used in years agone to regard the darling dreamers ere she left them till the dawn. अब मेरी यादों में मेरी माँ आती है As she used in years gone, जैसे वो कई सालों पहले आती थी। To regard the darling dreamers, regard होता है निहारना। वो अपने डार्लिंग ड्रीमर्स को, डार्लिंग यानी कि उसके जो प्यारे बच्चे हैं, कवि के साथ, पोइट के साथ जो उसके सिबलिंग्स हैं, भाई बहन हैं, ड्रीमर्स मतलब वो सोए हुए जो सपने ले रहे हैं, यानी कि वो उनको निहारने आया करती थी और पर उनको डिस्टर्ब नहीं करती थी, उनको सोने दिया करती थी और उनको देखकर चली जाती थी, खुश होती थी उनको देखकर। As she left them till the dawn, और भोर होने से पहले ही वो उनको छोड़ जाती थी। अब हमें ये पता लग रहा है कि अभी पोइट की मदर है नहीं, she is no more now, है ना, उनकी डेथ हो चुकी है और वो अपनी माँ को याद कर रहे हैं इस time. Oh I feel her fond look on me, ओ मैं महसूस करता हूँ, यानी जब ये बारिश होती है तब मैं उनको फील करता हूँ जैसे वो मुझे निहारा करती थी और मुझे अच्छा लगता था जिस तरह से वो मुझे निहारती थी। As I list to this refrain, refrain मतलब साउंड ऑफ रेन, जो बारिश की जो आवाज़ है, बारिश की जो ध्वनि है, जब मैं सुनता हूँ, लिस्ट का मतलब यहाँ लिसन से है सुनना, जब मैं सुनता हूँ इस बारिश की ध्वनि को तो मुझे मेरी माँ की याद आ जाती है। यानी कि पोइट जो है अपनी माँ के अफेक्शनेट लुक को यहाँ पे मिस कर रहा है। Which is played upon the shingles, ये जो बारिश की बूंदें जो हैं वो शिंगल्स, शिंगल्स मैंने आपको पहले ही बताया कि जो रेक्टेंगल टाइल्स हैं उनकी छत बारिश की बूंदों से और उस टाइल्स के टकराने पे जो आवाज़ हो रही है, उस आवाज़ को जब मैं सुनता हूँ तो मुझे मेरी माँ की याद आ जाती है और मैं उनके नेट लुक को मिस करता हूँ। By the patter of the rain, इस बारिश के पट पट की आवाज़ को सुनकर। तो समझ में आया बच्चों, ये थी हमारी छोटी सी पोएम। थैंक यू बच्चों।